तो आज हम देखने वाले कोशन इसने बोला गया है तो बोलने का मदलना भी इस कोशन में ये बोला गया है कि आपके पास दो मीडियम में एक मीडियम ग्लास का है एक मीडियम वाटर का है और आपके पास इन दोनों मीडियम के जो है वो रिफ्रेक्टिव इंडेक्स दिये हुए है अगर index बहुत सारे है plural form में है तो उसको indices बोलते है students तो glass and water के absolute reflective indices आपको पता है या निकी question में दिया हुआ है वो है glass का 3 upon 2 and water का 4 upon 3 इसके लावा जो बोला गया है कि हमको पता है कि glass में light की speed अगर हमको पहले से पता है कि 2 into 10 to the power of 8 meter per second है तो हमको दो चीज़े calculate करना है दो चीज़े ये है कि हमको light की speed निकालना है vacuum में क्या होती है और second है water में क्या होती है देखा जाए तो students vacuum या air में light की speed कितनी होती है वो सबको पता है 3 into 10 to the power of 8 meter per second जैसे कि हमने और पिछले वीडियो में डिसकस कर चुके अगर ग्लास की बात कर रहे तो by default second medium क्या होता है मैंने बताया था air या vacuum होता है तो हमेशा जो यह दिया हुआ है absolute reflective index of glass with respect to vacuum या air ही दिया हुआ है तो हम यहां लिखेंगे कि basically देखिए glass का absolute reflective index का formula हो जाएगा speed of light in vacuum upon speed of light in glass तो यह vacuum क्यों है क्योंकि by default यहाँ पर क्या है vacuum या air है ओके students इतना clear है न तो अब देखिए यहां पर हम value put up करते हैं कि हमको पता है कि absolute reflective index जो है वो glass हा कितना है वो दिया है 3 upon 2 speed of light in vacuum हमको पता नहीं है वो हमको निकालना है तो उसको c लिख देंगे and speed of light in glass वो हमको दिया हुआ है 2 into 10 to the power of 8 meter per second put up कर देंगे अब देखिए हमको c निकालना है तो c को subject बनाएंगे या निकि इसको यहीं रखेंगे इसको इधर transpose कर देंगे तो यह क्योंकि divide में इधर जाएगा पर into हो जाएगा तो यह जाएगा 2 into 10 to the power of 8 into 3 upon 2 तो 2 से 2 cancel हो जाएगा इस टाइप से होगा न 3 upon 2 into 2 into 10 to the power of 8 अब यहाँ देखिए 2 से 2 cancel तो क्या हो जाएगा c equal to 3 into 10 to the power of 8 meter per second हो जाएगा और यह हमको वैसे भी पता था कि vacuum में light की speed होती है 3 into 10 to the power of 8 meter per second तो इस तरीके से हमारा पहला question हो है वो solo हो गया है चलिए अब बात करते हैं कि water में light की speed कैसे निकालेंगे देखते हैं तो वापस से वही absolute reflective index सा फार्मना लाएंगे students कि absolute reflective index of water with respective to vacuum तो जागा c upon v of यहने की उस respective medium में light की speed तो अब यहाँ पर क्या होगा जो यह absolute reflective index है water का वो question में दिया हुआ है 4 upon 3 है अब यभी हमने vacuum में light की speed निकालेंगे तो 3 into 10 to the power of 8 upon water medium में light की speed हमको निकालना है तो अब इसको subject बालना है इसको इधर भेज़ देंगे तो 3 जो है वो इधर आ जाएगा 4 इधर आ जाएगा रहे क्योंकि 3 upon divide में तो यहाँ multiply हो जाएगा और 4 जो हो multiply में होगा VW के right तो यह इधर डिवाइट में जाएगा तो जाएगा 3 upon 4 into 3 into 10 to the power of 8 अब देखे 3 3s आ 9 9 को जब आ 4 से डिवाइट करेंगे तो कितना हैगा answer 2.25 और 10 to the power of 8 रहेगा as it is तो इस तरीके से water में light की speed हमको मिल जाएगी 2.25 into 10 to the power of 8 meter per second okay students I hope आपको एक क्लियर हो गया होगा अगर आपको माई वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या knowledge मिला तो प्लीज हमाई चैनल को सब्स्राइट कीजिए and वीडियो को लाइक जबू करें आज के लिए इतना है thank you